गाइज मुझे एक कमेंट देखने को मिल रहा था जैसे एम एम टेन किंग, इनका कहना है कि सर rabbit के बच्चे को ठंड में हाथ लगा सकते हैं, please reply sir, please reply. और जैकलीन साइमंड, इनका कहना है कि सर हम अपने खरगोश के तीन दिन के नवजात बच्चों को नेस्ट बॉक्स से, नेस्ट बॉक्स के रुई से बाहर निकाल सकते हैं या उन्हें हाथ लगाने से, बाहर निकालने से, छूने से कोई दिक्कत होगा? तो गाइज आज हम लोग इस वीडियो में यही सब कुछ बहुत ही इजी और सरल तरीके से देखने और जानने वाले हैं कि Winter season में यानी ज़बरदस्त ठंड में क्या हम अपने यहाँ हाल ही में जन्मे खरगोश के नवजात बच्चों को नेस्ट बॉक्स के रुई से यानी उसके घोंसले से बाहर निकाल सकते हैं या नहीं। तो गाइज अगर आप भी एक पेट rabbit लवर हैं और आपकी मादा खरगोश प्रेग्नेंट है, बच्चे देने वाली है या हाल ही में बच्चे दी हुई है, तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखें, जिससे आपको अपने खरगोश के नवजात बच्चों की अच्छे से देखभाल करने की, उनकी केयर करने की पूरी जानकारी मिल सके और आपको अपने घर पे जन्मे नए खरगोश के नवजात बच्चों की देखभाल करने में कोई कमी ना रह जाए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आर के मौर्य और आप देख रहे हैं R K pet rabbit and animals. दोस्तों आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर मेरे दिल से हार्दिक स्वागत है। गाइस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरा आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर कर लीजिए, जिससे हमारे वीडियो की हर अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। क्योंकि गाइस मैं खरगोश से संबंधित वीडियोज ही बनाता हूं और आपको हमेशा यहाँ खरगोश के बारे में कुछ ना कुछ नई जानकारी देखने और सीखने को जरूर मिलेगी, जो आपको हमेशा आपके rabbit को हेल्दी रखने में काफी हेल्प भी करेगी। तो चलिए गाइस ज्यादा बातें ना करते हुए सीधा मेन मुद्दे पर आते हैं और आज की वीडियो शुरू करते हैं। गाइस जैसा कि आप सभी पुराने rabbit लवर भाई बहन को पता भी होगा और जो नए rabbit लवर भाई बहन हैं उन्हें भी पता होना चाहिए कि जो खरगोश के नवजात बच्चे होते हैं वो जब पैदा होते हैं तब बिल्कुल बिना बालों के एकदम नंगे ही पैदा होते हैं। जैसा कि आप लोग इन एक दिन के खरगोश के नवजात बच्चों को देख पा रहे हैं, ये गर्मी के season के बच्चे हैं और, और सभी बच्चे पूरी तरह से हेल्दी हैं, एक्टिव हैं। और गाइस जब हम जबरदस्त ठंड में पैदा हुए बच्चों को दिखाते हैं, गाइस देखिए ये ग्यारह दिसंबर को पैदा हुए बच्चे हैं, जिन्हें हम उनकी मां के साथ ही अच्छी तरह से कॉटन के नेस्ट बॉक्स में रुई में कवर करके रखे हुए हैं। और गाइस जब बात करते हैं कि क्या हम इन बच्चों को हाथ लगा सकते हैं या नहीं, तो देखिए जब तक बच्चे कम से कम पंद्रह से बीस या पच्चीस दिन के ना हो जाएं तब तक आप बहुत ज़रूरी होने पर ही बच्चों को उनके नेस्ट बॉक्स से यानी उनके घोंसले से बाहर निकालें। और जब भी आप उन्हें बाहर निकालें तब अपने हाथ को अच्छी तरह से साफ सुथरा और गर्म करके ही बच्चों को टच करें, वरना अगर आप उन्हें ठंडे हाथों से बार बार बाहर निकालेंगे तब आपके छूने मात्र से भी उन्हें ठंड वगैरह लग सकता है। और आपको तो पता ही होगा कि जब बड़े खरगोश भी जरा सी ठंड की चपेट में आ जाते हैं तो परेशान हो जाते हैं, तो ये तो नवजात बच्चे हैं और अगर इनको ठंड का असर हो गया तब सभी बच्चों को बचाना मुश्किल भी हो सकता है, क्योंकि इतने छोटे और नाजुक बच्चों का हम कोई ट्रीटमेंट भी आसानी से नहीं कर सकते हैं। यानी कहने का मतलब है कि Winter season में rabbit के Newborn baby को जहां तक हो सके कॉटन के अंदर ही रखें, उन्हें बहुत ज़्यादा टच ना करें और बार-बार ठंडी हवा वगैरह में चलने पर उन्हें मजबूर ना करें, उन्हें बाहर ना निकालें। और उनके सुसु पोटी करने पर भी गीले रुई को हटाकर नई और सूखी हुई रुई का उपयोग करने की पूरी कोशिश करें। गाइज मेरे कहने का मतलब है कि आप साफ सफाई के लिए ही बच्चों को बाहर निकालें, वो भी हाथों को थोड़ा गर्म करके साफ सुथरा करके बस। बाकी बार बार ना तो बच्चों को टच करें और ना ही बाहर निकालें और माँ खरगोश को अच्छे से खिलाएं पिलाएं, जिससे उसे ज़्यादा से ज़्यादा दूध जनरेट हो सके और वो बच्चों को दोनों टाइम प्रॉपर तरीके से मिल्क फीडिंग कराती रहे और बच्चों की हेल्थ और ग्रोथ हमेशा अच्छी रहे और उन्हें कभी भी किसी भी प्रकार की कोई समस्या ना फेस करनी पड़े। बाकी गाइज खरगोश और उसके नवजात बच्चे आपके हैं, आप उन्हें कैसे मैनेज करते हैं, उन्हें ठंड से कैसे बचाते हैं, ये टोटल आपकी ही जिम्मेदारी है। हमारा काम था सिर्फ आपको अवेयर करना, कुछ जानकारी देना जिससे आप उन्हें हेल्दी रख सकें। और गाइज अगर आप हमारी वीडियो को पूरा देखते हैं और बताए गए ट्रिक को फॉलो करते हैं तब आपको कभी भी अपने rabbit या उसके नवजात बच्चे को लेकर कोई भी समस्या फेस नहीं करनी पड़ेगी। और गाइज वीडियो पसंद आने पर लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और rabbit से रिलेटेड आपका कोई भी डाउट या कंफ्यूजन हो तो आप हमें हमारे इंस्टाग्राम पर मैसेज करें, हम आपको वहाँ देर सबेर डिटेल्स में रिप्लाई देने की, आपकी हेल्प करने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए गाइज मिलते हैं खरगोश से संबंधित किसी और नई वीडियो में। जय हिंद।